क्या होगा अगर एक स्नेक और कैटरपिलर का हाइब्रिट बनाया जाए। एक कॉलेज स्टूडेंट ने दुनिया का पहला स्नेक और कैटरपिलर का हाइब्रिट बनाया है। लेकिन आप विश्वास नहीं करेंगे कि ये दिखता कैसा होगा। सबसे पहले उन्होंने अपने पालतू सांप से DNA को निकाला, फिर उन्होंने अपने घर के बैक्यार्ड में पाया गया एक caterpillar के DNA को एक साथ मिलाया और फिर उस sample को अपने home made lavatory मे ले गए और कुछ दिनों बाद fertilizer अंडे को तयार किया वो उस अंडे को पूरे पांच महीने तक सेता रहा जब तक कि उसमें से वो हाइब्रेड बाहर नहीं आ गया आप उस हाइब्रेड को देखने से पहले इस वीडियो को अभी के अभी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ये रहा वो सनेक और कैटरपिलर का हाइब्रेड ये इतने क्यूट दिखते हैं कि उस कॉलेज स्टूडेंट ने ऐसा और भेर सारा हाइब्रेड बना दिया जो उसके बैक्यार्ड में रहते हैं